Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, कुछ समय पहले मैंने एक वीडियो अपलोड किया था जहां पे मैंने आपको बताया था कि अगर कभी चेकिंग के वक्त ट्रैफिक पुलिस आपको रोकती है तो अकॉर्डिंग टू लॉ आपके पास कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए जिनके होने पे आपका कोई भी फाइन नहीं लगेगा। फ्रेंड्स, अगर अब आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो का लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब फ्रेंड्स, उसी वीडियो से एक क्वेश्चन है जो कि बार-बार आप में से बहुत से लोगों ने पूछा है। सवाल ये है कि अगर आपके पास Learner's License हो तो वो कौन-कौन से नियम हैं जो कि आपको फॉलो करने चाहिए। तो आज की इस वीडियो में हम इस टॉपिक के ऊपर में डिटेल में बात करेंगे। अब फ्रेंड्स, सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट सवाल ये है कि अगर आपके पास Learner's License है तो कौन-कौन से नियम है जिसे आपको हर हाल में फॉलो करने हैं और जिनके नहीं फॉलो करने पे आपको फाइन लग सकता है। सबसे पहले हम लोग Two Wheelers की बात करते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपके पास Learner's License है फिर भी आप Two Wheeler को अकेले नहीं चला सकते हैं। अगर आप पकड़े जाते हैं तो आपका फाइन लगेगा। आपको हमेशा आपके पीछे एक pillion को यानी किसी और को बैठाना पड़ेगा। और यहाँ पे एक और नियम है कि जो आपके पीछे Two Wheeler में बैठा हुआ शख्स है उसके पास एक वैलिड Driving license होना जरूरी है। तो ये बात हो गया Two Wheeler का। अब अगर फोर व्हीलर की बात करें तो सारे नियम फोर व्हीलर में भी लागू होता है, अकेले नहीं चला सकते हैं, एक आदमी का होना जरूरी है Driving licence के साथ। लेकिन फोर व्हीलर में अगर आप एक से ज़्यादा लोगों को बैठाते हैं और बाकी के शुरू के दो नियम को पालन भी करते हैं तब भी आपको फाइन लगेगा। तो फोर व्हीलर में भी सिर्फ एक लोग जिसके पास Driving licence हो उसे बिठाना है। अब एक और सवाल यहाँ पे ये है कि अगर कभी रूटीन चेकअप हो रहा और आपने कोई भी नियम नहीं तोड़ा है तो अगर आप पकड़े जाते हैं तो उस टाइम पे क्या आपका फ़ाइन लगेगा? तो देखिए, अगर आपने अपने गाड़ी के आगे और पीछे रेड कलर में एल, जिसका मतलब होता है Learning, अगर वो नहीं लिख रखा है तो ज़रूर आपका फ़ाइन लग सकता है। तो Learning licence के केस में आपको चाहे Two Wheeler हो चाहे फोर व्हीलर हो, हालांकि Two Wheeler में बहुत सारे लोग नहीं लिखते हैं लेकिन वहाँ पे नियम है कि लिखना ज़रूरी है। तो एल आपको रेड कलर में आगे और पीछे लिखा होना ज़रूरी है। अगला सवाल इससे रिलेटेड ये है कि अगर आपके पास Learning licence है तो क्या ये ऑल ओवर India valid होता है? इसका जवाब है जी हाँ, बिल्कुल। Learning licence all over India valid होता है और Learning licence के साथ आप नियम को पालन करते हुए पूरे India में कहीं पे भी गाड़ी को चला सकते हैं। अगला सवाल है कि Learning licence कितने समय के लिए वैलिड होता है? तो फ्रेंड्स, Learning licence छः महीने के लिए वैलिड होता है और अगर आपका Learning licence एक्सपायर हो गया तो आप उसे या तो रिन्यू करा ले या फिर अगर आपका Driving licence आ गया है तो आप उसे ले ले।
फ्रेंड्स, इससे रिलेटेड एक और सवाल बहुत ही इंपॉर्टेंट ये है कि जब आप लर्निंग लाइसेंस के लिए अप्लाई करते हो तो क्या आपको गाड़ी चला के दिखाना पड़ता है? इसका जवाब है कि जी नहीं, बिल्कुल नहीं, गाड़ी आपको नहीं चलाना होता है, क्योंकि सरकार लर्निंग लाइसेंस इसलिए देती है ताकि आप कोई भी गाड़ी हो उसे चलाने के लिए सीखे। तो पहली बात तो गाड़ी चलाना नहीं पड़ता है, लेकिन हाँ, लर्निंग लाइसेंस लेने के लिए आपको RTO द्वारा एक ऑनलाइन टेस्ट लिया जाता है या रिटन टेस्ट लिया जाता है और इस टेस्ट को लेने का मकसद होता है कि आप जो ट्रैफिक के नियम है, जो रोड सेफ्टी के रूल्स है, उसके बारे में कितना जानते हो। तो ये टेस्ट आपको पास करना ज़रूरी होता है Learner's License लेने के लिए। फ्रेंड्स, वैसे मैं आपको बता दूं कि लर्नर लाइसेंस जो टेस्ट होता है उसमें कौन-कौन से मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, इसके ऊपर मैंने एक डिटेल वीडियो ऑलरेडी अपलोड किया हुआ है, जहां पे मैंने क्वेश्चन भी बताया है, आंसर भी बताया है। तो उस वीडियो का लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आप टेस्ट की तैयारी कर रहे हो तो आप उस वीडियो को जरूर देखें। इसके साथ ही मैंने एक ट्रैफिक के नियम, जो ट्रैफिक साइन बोर्ड्स होते हैं रोड पे, उसके ऊपर मैं भी एक अलग से वीडियो अपलोड किया है, जो कि बहुत ही पॉपुलर वीडियो है मेरे चैनल पे, जहां पे मैंने आपको बासठ अलग अलग, सिक्सटी टू अलग अलग जो ट्रैफिक साइंस होते हैं, जो ट्रैफिक सिग्नल्स होते हैं, उसके बारे में बताया है। तो उस वीडियो का लिंक भी मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगला सवाल ये है कि अगर आप कार और वैसी गाड़ी जिनमें गियर्स नहीं होते हैं, जैसे कि स्कूटर, मोपेड्स, उनके लर्निंग लाइसेंस के लिए अप्लाई कर रहे हो तो क्या आपको दो अलग-अलग लर्निंग लाइसेंस अप्लाई करना पड़ेगा? इसका जवाब है नहीं, आप एक ही लर्निंग लाइसेंस ही अप्लाई करना पड़ेगा और आपका एक ही बार टेस्ट भी होगा। लेकिन आपको कार और जो मोपेड स्कूटर होते हैं जिनमें गियर्स नहीं होते हैं, इन दोनों के लर्निंग लाइसेंस के लिए अलग-अलग फीस भरना पड़ेगा। टेस्ट एक ही होगा, लर्निंग लाइसेंस भी एक होगा, लेकिन फीस आपको दो अलग-अलग लर्निंग लाइसेंस के लिए भरना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स, ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे लर्निंग लाइसेंस से रिलेटेड। इसके अलावा अगर कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी डाउट हो जो आपके मन में हो, जो आप जानना चाहते हो, तो आप मुझे कमेंट करके बताओ। मैं उसके ऊपर में आपको कमेंट के जरिए आपके कमेंट में फिर से उसका जवाब बता दूंगा और आपका उस डाउट को क्लियर कर दूंगा। तो आप अपने डाउट को कमेंट के जरिए मुझसे जरूर पूछे। तो फ्रेंड्स, ये था लर्निंग लाइसेंस से रिलेटेड एक वीडियो। I am sure ये वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल होगा और आपको बहुत कुछ नया सीखने को मिला होगा। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाली इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलता अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.